भूकंप की तरह एक और आपदा हमें दिखाई देती है और वो है आग। आग लगने के अनेक कारण हैं और उसे बुझाने के लिए विविध पदार्थों का उपयोग किया जाता है। आग नैसर्गिक और मानव निर्मित दोनों प्रकार की आपदा है। आग के चार प्रकार हैं। पहले प्रकार को अवर्गीय आग, जो ठोस रूप पदार्थ को लगती है और ठंडा करके बुझाई जाती है। इनमें ज्यादातर ज्वालाग्रही पदार्थों से लगने वाली आग, जैसे लकड़ी, कपास, कोयला, कागज इत्यादि पदार्थों का समावेश होता है। ब वर्गीय, इस दूसरी प्रकार की आग में द्रवरूप पदार्थ, उदाहरणार्थ पेट्रोल, तेल, वार्निश, विलायक, रसोई का तेल इत्यादि। ये पदार्थ पानी की अपेक्षा हल्के होते हैं, इसीलिए झाग वाले अग्निशामक द्वारा आग बुझाई जाती है। घरेलू गैस से लगने वाली आग क वर्गीय गैस रूप पदार्थों के मार्फत उत्पन्न होने वाली आग के प्रकार में गिनी जाती है। ज्वलनशील धातु से लगने वाली आग का समावेश ड वर्गीय आग में किया जाता है। इसमें सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम जैसे धातु सामान्य तापमान पर पानी के साथ क्रिया करती हैं। उसी प्रकार से मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और जिंक जो उच्च तापमान पर पानी के साथ क्रिया करती हैं। दोनों समूह की धातुएँ जब पानी के साथ संयोग करती हैं तो विस्फोट होता है। अपने आसपास के इलेक्ट्रिक सामान, फिटिंग के साधनों के कारण भी आग लग सकती है। यह आग कार्बन डाइऑक्साइड जैसे प्रतिबंधक से बुझाई जाती है। आग बुझाने के लिए उसका फैलाव कम करना और उसके फैलाने पर नियंत्रण लाना ये मार्ग है। आग बुझाने के लिए पानी एक प्रभावी साधन है और वो सर्वत्र उपलब्ध होता है। आग पर या आग के आजू-बाजू पानी मारने से ठंडक का निर्माण होता है और आग पर नियंत्रण लाना आसान हो जाता है। तेल के कारण और बिजली के कारण लगी आग बुझाने के लिए रेत अथवा मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। झाग जैसा पदार्थ आग पर फेंकने से उसका उपयोग आग ढकने के जैसा होता है। आग बुझाने की तीसरी विधि यानी ज्वलनशील पदार्थों को अलग करना। इसमें ज्वलनशील पदार्थों को अलग किया जाता है। ऐसे वक्त लकड़ी का सामान और अन्य ज्वलनशील वस्तुओं को दूर रखना चाहिए। तुरंत लगी आग को बुझाने के लिए स्टिरअप पंप एक सबसे उत्तम साधन है।
आग से बचाव के लिए सावधानी बरतना और सुरक्षात्मक उपाय करना आवश्यक है। गैस का रेगुलेटर जब उपयोग में न हो तो उस समय रात को सोते समय और गाँव जाते समय ध्यान से बंद करना चाहिए। आग लगने पर आग आग ऐसे आवाज देकर दूसरों को सावधान करो और मदद के लिए बुलाओ। अग्निशामक दल को तुरंत फोन करो। अग्निशामक टंकियों का उपयोग किस प्रकार करते हैं इसकी जानकारी प्राप्त करो। अगर कोई घायल हुआ तो ऐसे व्यक्ति को आरामदायी स्थिति में बिठाएँ या फिर सुलाकर रखें और तुरंत डॉक्टर की सहायता लें। बारिश के समय पर्वतशिला गिरने की वजह से रास्ते बंद होने की वार्ताएँ हम सुनते हैं। आग और भूकंप की तरह पर्वतशिला गिरना ये भी एक महत्वपूर्ण आपदा है। अतिवृष्टि के समय चट्टानों की दरारों में, जगहों में पानी जाने से पत्थरों का क्षरण होता है, जिससे उनका वजन बढ़ जाता है और ऐसे पत्थर ढलान वाले क्षेत्र में लुढ़कते हैं और वहाँ जाकर स्थिर हो जाते हैं, जिसे पर्वतशिला का गिरना कहते हैं। भूकंप, सुनामी, अतिवृष्टि, तूफान, बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदाओं के परिणाम स्वरूप भी पर्वतशिलाएँ गिरती हैं। बेशुमार वृक्ष काटने के कारण ही जमीन का क्षरण होता है। पर्वतों तथा घाटियों में रास्ते बनाने के समय पर्वत खोदने की वजह से भी पर्वत कमजोर हो जाते हैं और उनके किनारे की चट्टानें और पत्थर गिरने लगते हैं। पर्वतशिला गिरने से रास्ते बंद हो जाते हैं, यातायात में बाधा आती है, नदियों में अचानक बाढ़ आती है और नदी के मार्ग बदल जाते हैं। कई बार कृत्रिम जलाशय का भी निर्माण हो जाता है। भूस्खलन होने पर उस पर उगी हुई वनस्पतियों का भी जीवन नष्ट हो जाता है। अनेक प्रकार की आपदाएँ हमारे आसपास में आती रहती है, इसीलिए हम छात्रों को भी सतर्क रहना आवश्यक है और विद्यालयीन आपदा निवारण नियोजन की प्रतिकृति तैयार करना अनिवार्य है। इसलिए आप क्या कर सकते हैं? अपने विद्यालय का पूरा नाम, मुख्याध्यापक का पूरा नाम, संपर्क नंबर, विद्यालय संस्थापक और व्यवस्थापक का नाम और संपर्क नंबर और कुल कर्मचारी, इनकी जानकारी पाकर उसे दर्ज करना। विद्यालय में आपदा प्रबंधन समिति का निर्माण करना। विद्यालय का आपदा प्रबंधन नक्शा तैयार करो। उसमें विद्यालय की सारी इमारतें, उनकी रचना, मैदान, प्रवेश द्वार, उसकी रचना, विद्यालय की दिनचर्या दर्ज करो और उसी के साथ विद्यालय की संभाव्य दुर्घटना के बारे में सोचकर विशिष्ट कालावधि में तैयारी की जानी चाहिए। इससे हम भविष्य में ऐसी आपदाओं का सामना दृढ़ता से कर सकेंगे और उससे निर्माण होने वाली हानि कम कर सकते हैं।